गुद्मॉर्णिंग फ्रेंड्स मेरा नाम अक्षे है और मैं आप सब लोग का The Right Gardening YouTube चैनल में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज के वीडियो का टॉपिक है Marigold यानि की गेंदे का फूल है उसकी प्लांट के आप मेरे सामने जो पौदा देख रहे हैं जो फ्लार देख रहे हैं इसको Marigold बोलते हैं गेंदे के नाम से इंडिया में बहुत पौपुलर है और यह आपको तक्रीवन हर घर में मिल जाएगा जिस इंसान को gardening का शौक भी नहीं है फूलो का शौक भी नहीं है वो भी अपने घर में उनके घर में भी आपको Marigold का जो प्लांट है वो मिल जाएगा तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं friends तो पूरी वीडियो देखिए और अगर आप लोग ने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली ऐसी वीडियो प्लांट के बारे में मिलती रह इसको मैं प्लांट नर्सेरी से आपको आराम से गेंदे के फूल मिल जाएंगे सर्दियों के सीजन में यह मुझे एक प्लांट 20 रुपे का मिला है यह वी 20 रुपे का यह दोनों डिफरेंट वराइटीज है आप इनके शेड से देख सकते हैं इसका जो शेड है बीच में थ दूप की बात करूँ तो मेरीगोल्ड जहां पर दूप बहुत तेज आती है बहुत सर्दियों के अच्छी दूप आती है वहीं पर मेरीगोल्ड ग्रो करते हैं यहां पर जहां पर दूप नहीं आती है वहां पर मेरीगोल्ड अच्छे तरीके से ग्रो नहीं करते हैं तो आ आपको इसकी well-drained रखनी है दल्दली नहीं बनानी दल्दली मतलब ऐसे आप अगर उंगली करेंगे तो पूरी उंगली अंदर नहीं जानी चाहिए ठीक ठाक उंगली अंदर जानी चाहिए आप दल्दली बना देंगे तो इसमें root rot होने का खत्रा है root rot मतलब इसकी जो roots होती है वो गलनी शुरू हो जाती है उनमें fungal attacks आने शुरू हो जाती है और दीरे दरे आपका जो plant है वो मर जाता है अब हम इसकी watering needs के बारे बाद करते है friends गेंदे को पानी की जो needs है वो जादा चाहिए होती है लेकिन आप इसको पानी तभी दी से तो मैं इसमें पानी दूँगा और फिर जब यह मिटी फिर सूख जेगी फिर में में पानी दूँगा यही तरीके से plant जो है सर्दियों में अच्छी तरीके से flowering भी करते हैं और grow भी करते हैं तो यह थी पानी की बात friends अब हम इसमें और पानी आपने क्या करना है पानी ना आपने फूल पर स्प्रे करना है वाटर ना आपने ऊपर से पानी देना है क्योंकि अगर आप उपर से पानी देंगे तो आपको जो flower है वो देरी-देरी सहर्णना शुरू हो जाएगा क्योंकि सर्दियों में ठंड जाद होती है तो पानी जो है तो प्लांट काला जाब कर सके अब हम इसकी फर्टिलाइजर की बात करते हैं फ्रेंड्स गेंदाव ऐसे तो बहुत हाड़ी प्लांट है सबसे जादा हाड़ी अनुल प्लांट है और इसमें आप महीने में एक बार गोबर खात दे दीजिए या वर्मी कंपोश दे दीजिए इस प्लांट के लि लेकिन जब यह बुशी हो जाएंगे थोड़े ग्रो कर जाएंगे अच्छे बड़े हो जाएंगे यह देखिए नई बड़ भी आ रही है तो मैं इनकी रेगुलर ट्रिमिंग करूंगा इनी कुछ टिप्स की वज़े से भी यह समर्ज में भी सर्वाइब कर जाते हैं ऐसा विंटर गार्डन के में बहुत सुंदर लगते हैं अलग-अलग शेट्स में इसमें फंगल एटैक्स पैसे तो काफी कॉमन हैं तो आप एक फंजी साइट प्लांट नशरी लोकल प्लांट शॉप से लेकर आ सकते हैं और वो स्प्रे कर सकते हैं इस पर लेकिन आपने करता है और तभी अच्छी तरीके से ग्रोध करता है मैरीगोल्ड ऐसे तो बीच से भी बहुत असानी से लग जाते हैं लेकिन कटिंग से आम तोर पे लगाए जाते हैं यह वाला जो प्लांट है इसको अगर मैं दिखाऊं तो यह शायद देसी वेराइटी है इसमें प्लांट अगरे और अगरे ऑर बा सबकुछ अच्छा लगता है तो यह थी बैसिक के टाप्स मैरी गोल्ड के ऐफलार के बारे में फ्रेंड्स आप ये basic care tips फॉलो करिए अपने garden में और आपका जो marigold का plant है वो अच्छे तरीके से glow करेगा, bloom करेगा और healthy रहेगा तो आपको ये वीडियो कैसी लगी friends? like, share, comment ज़रूर करिए और अपने friends के साथ भी share करिए ये वीडियो और अगर आपने मेरा youtube channel subscribe नहीं करा है तो please मेरे channel subscribe कर लीजे ताकि आपको और आने वाली plant की videos ऐसी ही मिलती रहें तब तक के लिए मेरे channel के साथ बने रहे है अपना ध्यान रखिए, goodbye, thank you